हेलो गईस! दोस्तों इस फिर इडिएमें आपको बताने वाला हों की रिया चकवर्ती के बैंक में कईए आया अचानक से करोडो रुप्या जब सुसान्त खतम हो गए उस समय जीहां आपको बताए दोस्तो दावा किए चाता है कि रिया चकवर्ती जो है अचानक से ही वो बहुत ज़्यादा अमीर हो गई तो वहीं कई रिपोर्ट्स में ये भी दावक किया गया था कि रिया चकवर्ती ने सुसान सिंग राजपूत के पैसे खाएं इस वज़े से रिया चकवर्ती अमीर हो गई लेकिन दोस्तो सुसांत सिंग राजपूत केस की असल में क्या सच्चाई है रिया चकवर्ती ने क्या सच में ही सुसांत के पैसे खाएं अब मैं आपको पुरी जानकारी बताता हूँ दरसल देखें आपको बता देएं कि जब सुसांत इस दुनिया को छोड़ कर जाते हैं तो तीन जाच इजनसियां AD, CVI और NCV तीनों ही आती हैं और सुसांत केस में हर एंगल से जाच करने की कोसिस करती हैं जिसमें जो AD की टीम है वो सुसांत के पैसों की तहकीकात कर रही थी और AD की टीम ने रिया चकवर्ती के बैंक को खंगालना सुरू कर दिया क्यूंकि सबको सक्था कि सुसांत के खाते से बहुत सारे पैसे गायब हुए हैं और इसके अलावा रिया चकवर्थी को बहुत सारे पैसे मिले हैं बहुत सारे लोगों ने ये भी दावा किया था कि जो लोग सुसांत के दुस्मन थे उन्होंने रिया को पैसे दे कर ये कारण को अंजाम दिलवाये लेकिन इसकी सचाई क्या है वो जरू जानना इडी की टीम ने जब सारे रिया चकवर्थी के बैंक अकाउंट को खंगालना सुरू किया तो पता चलता है कि रिया चकवर्थी के बैंक अकाउंट में किसी भी तरह से कोई पैसे नहीं डाले गए हैं लेकिन सवाल ये था कि सुसांत के पैसे फिर गायब कैसे हो रहे थे क्योंकि सुसांत के बैंक अकाउंट से बहुत बड़ी एमाउंट गायब थी लब ऐसे में आपको बता दें AD ने जब जाच करना सुरू किया तो पता चला कि रिया चकवर्थी के उपर ही ये पैसे खरच हुए थे सुसांत सिंग राश्पुत रिया चकवर्थी को साथ सौपिंग कराते थे जो रिया ने बताय था इसी वज़े से सुसांत के खाते से पैसे गायब हुए हलाकि रिया के बैंक में पैसे नहीं मिले थे तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना